Welcome to exam theory. तो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं ICAR technician के लिए साइंस के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आप लोग इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। जिन स्टूडेंट ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे चैनल पर जितने भी वीडियो आते हैं उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। स्टडी से संबंधित नोट्स या पीडीएफ पाने के लिए आप हमें इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। तो आप लोग सभी प्रश्न के आंसर आप लोग कमेंट जरूर करें और अंत में बताएं कि आपके 25 में से कितने प्रश्न हैं जो कि सही गए हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि स्पंदनात्मक गति का एक उदाहरण है। तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है, झूले की गति, पहिए की गति, बस की गति, वायलिन के तारों की गति। तो इन चारों ऑप्शन में से कौन है जो कि स्पंदात्मक गति का एक उदाहरण है, जिसे कि इंग्लिश में वाइब्रेटरी मोशन है जो कि कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वायलिन के तारों की गति है जो कि एक वाइब्रेटरी मोशन का उदाहरण है। झूले की गति है जो कि पीरियोडिक मोशन का उदाहरण है, पहिए की गति ट्रांसलेटरी मोशन का, और बस की गति है जो कि स्ट्रेट मोशन का उदाहरण है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एमआईआर स्कैनर पर निम्नलिखित में से कौन सा बल है जो कि लागू होता है। एमआईआर आई स्कैनर पर है जो कि कौन सा बल है जो कि यहाँ पर लागू होता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चुंबकीय बल है जो कि एमआरआई स्कैनर पर है जो कि लागू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल के अणु में कितना परमाणु है जो कि ऑक्सीजन का होता है और हाइड्रोजन का होता है। तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है, एक एक, दो एक, तीन एक या फिर एक दो। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, एक परमाणु है जो कि ऑक्सीजन का होता है और हाइड्रोजन का दो परमाणु होता है जल के अणु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक जीव जो अन्य जीवों पर जीवित रहता है उसे क्या कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, परजीवी। तो जो जीव जो अन्य जीवों पर जीवित रहता है उसे परजीवी है जो कि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से मच्छरों से होने वाले रोगों के एक समूह का चयन कीजिए। तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है, डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया या फिर सभी।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी जो रोग है वो मच्छरों के द्वारा है जो कि होता है, dengue, malaria, chikungunya. Next question है कि निम्नलिखित में से किसका ऊष्मीय मान है जो कि उच्चतम होता है? तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन है, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन। तो किसका ऊष्मीय मान है जो कि उच्चतम होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वसा का जो ऊष्मीय मान होता है वो उच्चतम होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वसा में है 37 किलो जूल पर ग्राम, कार्बोहाइड्रेट में 17 किलो जूल पर ग्राम और प्रोटीन में 17 किलो जूल पर ग्राम। इसलिए यहाँ पर जो आपका सही आंसर है वो वसा है, इसमें जो ऊष्मीय मान है वो अधिकतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्ण दहन के दौरान गैस स्टोव के बर्नर में जो उत्पन्न लौ का रंग है वो कैसा होता है, कौन सा रंग का होता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नीला, इसका सही आंसर हो जाएगा। तो पूर्ण दहन के दौरान गैस स्टोव के जो बर्नर है उससे नीला रंग है जो कि उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्राइंग पैन में किस प्रकार की सरफेस कोटिंग का उपयोग किया जाता है? फ्राइंग पैन में किस प्रकार की सरफेस कोटिंग का उपयोग किया जाता है? तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन है, Teflon coating, ceramic coating, hard coating या फिर ऑयल कोटिंग। तो इसका सही आंसर है option number A, Teflon coating यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि साबुन बनाने में कौन सी प्रक्रिया है जो कि शामिल है? तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन है, साबुनीकरण, जलीय विश्लेषण, संघनन या फिर बहुलकीकरण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साबुनीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जी का मान कहां पर है जो कि अधिकतम होता है? ऑप्शन है चंद्रमा पर, ध्रुव पर, भूमध्य रेखा पर या फिर पृथ्वी के केंद्र में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ध्रुव पर है जो कि जी का मान अधिकतम होता है। न्यूनतम मान है जो कि भूमध्य रेखा पर होता है और शून्य मान होता है पृथ्वी के केंद्र में। तो आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि मानव रक्तदान के लिए किस रक्त समूह को सर्वाधिक दाता के रूप में है जो कि जाना जाता है? ऑप्शन है B positive, O, A B या फिर ए पॉजिटिव। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ओ है जो कि सर्वाधिक दाता के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लास्टिक के समान अभिलाषणिक गुण क्या है? तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन है, टिकाऊ, भार में हल्का, अभिक्रियाशील या फिर सभी।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्लास्टिक में है जो कि ये सभी तीनों अभिलक्षणिक गुण है जो कि पाया जाता है। टिकाऊ भी होता है, भार में हल्का होता है और अनाभिक्रियाशील होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दबाव को किस संदर्भ में है जो कि मापा जाता है? द्रव्यमान और घनत्व में, किया गया कार्य के रूप में, बल और क्षेत्र के रूप में, या फिर बल और दूरी के संदर्भ में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बल और क्षेत्र के संदर्भ में है जो कि दबाव है जो कि मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 287 वाला अधातु तत्व कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, chlorine. Next question है कि पौधे में भोजन का परिवहन करने वाला ऊतक कौन सा है? तो कौन सा ऊतक है जो कि पौधे में भोजन का परिवहन करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फ्लोएम। तो फ्लोएम के द्वारा है जो कि पौधों में भोजन का परिवहन है जो कि एक जगह से दूसरा जगह है जो कि वहां पर लाया जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी है जो कि सही आंसर हो जाएगा। और जाइलम है जो कि पानी को पौधे के अन्य भागों तक है जो कि पहुंचाता है। तो इसे आप याद कर सकते हैं, जा से जाइलम और जा से जल, पानी को जल भी कहा जाता है। तो जा से जाइलम, और जो अगर आपसे पूछा जाए कि पौधे में भोजन किसके माध्यम, किस ऊतक के माध्यम से जो कि परिवहन करता है, तो वो है फ्लोएम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि खगोलीय दूरी मापने की इकाई क्या है? किलोमीटर, मीटर, प्रकाश वर्ष या फिर समुद्री मील। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्रकाश वर्ष। तो खगोलीय दूरी को मापने की जो इकाई है वो है प्रकाश वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन परमाणु मॉडल से संबंधित नहीं है? तो इसका सही आंसर है option number B, J Chadwick. ये परमाणु मॉडल से जो कि संबंधित नहीं है। जे जे थॉम्सन ने जो कि इलेक्ट्रॉन की खोज किए थे, नील्स बोर ने जो कि परमाणुओं की संरचना की खोज की थी, और रदरफोर्ड ने नाभिक की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा समूह संचारी रोग का प्रतिनिधित्व करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, typhoid, swine flu, malaria. ये सभी जो रोग है वो संचारी रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मटर प्रेशर कुकर में जो कि जल्दी पक जाता है क्यों?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उच्च दबाव के कारण पानी का जो क्वथनांक है जो कि ऊपर उठ जाता है, इसके कारण है जो कि मटर प्रेशर कुकर में जल्दी पक जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पॉप ध्वनि किसके बाद प्राप्त गैस को जलाने में होती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अम्ल धातु अभिक्रिया के बाद है जो कि गैस को जलाने पर पॉप ध्वनि है जो कि उत्पन्न होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी है जो कि सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जब किसी रासायनिक अभिक्रिया से ऊष्मा उत्पन्न होती है तो उसे कौन सा अभिक्रिया है जो कि कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से रेशम उत्पादन से संबंधित शब्द कौन सा है? तो इसका सही आंसर है option number A, sericulture. Next question है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का अपरूप नहीं है? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मीथेन है जो कि कार्बन का अपरूप नहीं है। और सभी जो ऑप्शन में सी सिक्सटी, ग्रेफाइट, हीरा, ये तीनों है जो कि कार्बन का अपरूप है। क्वेश्चन नंबर 24, सूर्य के निरंतर ऊर्जा का निर्माण किसके कारण होता है? तो ऑप्शन है नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, रेडियो सक्रियता या फिर कृत्रिम विकिरण। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, नाभिकीय संलयन। तो सूर्य में निरंतर ऊर्जा का जो निर्माण है वो नाभिकीय संलयन के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर 25, लेंस के माध्यम से रेटिना पर जो गठित छवि है वो कैसी बनती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, यहाँ पर थोड़ा सा इसमें टाइपिंग में गलती आ गया, आभासी और सीधा है जो कि यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। तो लेंस के माध्यम से रेटिना पर जो गठित छवि है वो आपका आभासी और सीधा बनता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोग इस वीडियो को लाइक जरूर करें। इस वीडियो का पीडीएफ पाने के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर आप टेलीग्राम पर जाकर Exam Theory सर्च कर सकते हैं, वहां पर आपको ये चैनल मिल जाएगा। वहां पर से ये पीडीएफ है जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
और जिन छात्रों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक सभी जगह शेयर जरूर करें। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।